नमस्कार दोस्तों, मैं अजय सिंह आपका स्वागत करता हूं SSC MAKER के यूट्यूब चैनल में। दोस्तों हम बात करने जा रहे हैं रेलवे परीक्षा 2018 के लिए Science विज्ञान के 25 अति महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में जो ये आपके एग्जाम में आने की संभावनाएं हैं। ज्यादातर दोस्तों इसमें से क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे गए हैं, रेलवे एग्जाम में बार बार क्वेश्चन पूछे गए हैं, उन्हीं क्वेश्चनों की भी दोस्तों मैं चर्चा करूंगा। दोस्तों एक और चीज मैं बता दूं, ये वीडियो का तीसरा पार्ट है, यानी कि दो पार्ट में पहले अपलोड कर चुका हूं, उसे आप नहीं देखे हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसकी लिंक दी हुई है दोस्तों, उसे भी आप देख लीजिए, क्योंकि वो भी सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो आइए दोस्तों देखते हैं इन सब कौन कौन से क्वेश्चन इंपॉर्टेंट जो बार बार एग्जाम में रिपीट होते हैं। तो देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर यहाँ से आप देख लीजिए दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 51 से देख लीजिए दोस्तों, यहाँ से 1 से लेकर 50 तक क्वेश्चन दोस्तों पिछले वीडियो में अपलोड कर चुका हूं, उसे भी आप देख लीजिएगा। देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर 51, निम्नलिखित में से कौन एक आवेश रहित कण है? तो वो है आपका न्यूट्रॉन। न्यूट्रॉन क्या है? आवेश रहित कण है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखेंगे। नेक्स्ट दोस्तों क्वेश्चन देख लीजिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, पौधों की आंतरिक संरचना का अध्ययन कहलाता है तो शारीरिकी, ठीक है, शारीरिकी कहलाता है दोस्तों। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे भी याद रखेंगे। नेक्स्ट दोस्तों क्वेश्चन देख लीजिए, निम्नलिखित में से किस रंग का अपवर्तनांक सबसे अधिक होता है? सबसे अधिक अपवर्तनांक किसका होता है? बैगनी का, ठीक है दोस्तों। और सबसे कम किसका होता है? तो लाल का, ठीक है। दोनों क्वेश्चन याद रखेंगे, दोनों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, रेलवे एग्जाम में तो बहुत बार पूछे गए हैं, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट दोस्तों क्वेश्चन देख लीजिए, यहाँ से 54 नंबर दोस्तों क्वेश्चन देख लीजिए, स्वच्छ जल से भरे तालाब की गहराई 3 मीटर प्रतीत होती है, यदि हवा के सापेक्ष जल का अपवर्तनांक 4/3 हो तो तालाब की वास्तविक गहराई क्या होगी? तो 4 मीटर होगी दोस्तों, ये भी याद रखेंगे, ठीक है। ये भी डायरेक्ट ऐसे ही क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। नेक्स्ट दोस्तों देख लीजिए, most important question railway exam में बहुत बार पूछा गया है, लेंस की क्षमता का मात्रक है तो डायोप्टर। की लेंस की क्षमता किस किस विधि से नापी जाती है मात्रक से? तो डायोप्टर विधि से, ठीक है। तो ये डायोप्टर याद रखेंगे दोस्तों, बहुत बार पेपर में पूछा गया है। नेक्स्ट दोस्तों क्वेश्चन देख लीजिए, रडार की कार्यप्रणाली निम्न सिद्धांत पर आधारित है। तो आपका रडार की जो कार्यप्रणाली होती है दोस्तों, यहाँ से देख लीजिए आप, रेडियो तरंगों का परावर्तन पे, ठीक है, रेडियो तरंगों के परावर्तन पे रडार के, के कार्यप्रणाली आधारित है, ठीक है, ये भी याद रखेंगे, ठीक है। नेक्स्ट दोस्तों क्वेश्चन देख लीजिए, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन, न्यूटन के गति के नियमों के अनुसार निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? तो द्वितीय नियम न्यूटन का क्या है? द्वितीय नियम के से न्यूटन के द्वितीय नियम, ठीक है, से बल की परिभाषा ज्ञात की जाती है। तो द्वितीय नियम क्या है? बल की परिभाषा ज्ञात। और तृतीय क्रिया प्रतिक्रिया की नियम है, ये भी पूछा जाता है, ठीक है, तो ये भी याद रखेंगे, ठीक है। 58 नंबर दोस्तों क्वेश्चन देख लीजिए, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन, किसी पिंड के उस गुणधर्म को क्या कहते हैं जिससे वह सीधी रेखा में विराम या एक समान गति से स्थिति में में किसी भी परिवर्तन का विरोध करता है? तो वो जड़त्व का नियम है, ठीक है, जड़त्व का नियम है दोस्तों, इसे भी याद रखेंगे। नेक्स्ट दोस्तों क्वेश्चन देख लीजिए, लेसर निम्न सिद्धांत पर कार्य करती है तो विकिरण का उद्दीप्त उत्सर्जन सिद्धांत पे, ठीक है, ये भी याद रखेंगे। नेक्स्ट दोस्तों क्वेश्चन देख लीजिए, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन, ये आपसे दैनिक जीवन में भी लोग पूछ लेते हैं। दलदल में फंसे व्यक्ति को लेट जाने की सलाह दी जाती है क्योंकि क्योंकि देख लीजिए यहाँ पे इसका आंसर दिया हुआ है दोस्तों, क्षेत्रफल अधिक होने पर दाब कम हो जाता है। जब आदमी लेट जाएगा तो क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, शरीर का ज्यादा हो जाएगा, तो दाब कम पड़ेगा तो दलदल में धंसने की संभावनाएं कम हो जाएगी, इसीलिए सलाह दी जाती है। नेक्स्ट दोस्तों देख लीजिए मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन, बर्फ के टुकड़ों को आपस में दबाने पर टुकड़े आपस में चिपक जाते हैं क्योंकि दाब अधिक होने पर बर्फ का गलना घट जाता है, इसीलिए, ठीक है। नेक्स्ट दोस्तों क्वेश्चन देख लीजिए यहाँ से 62 नंबर क्वेश्चन देख लीजिए, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। मोटर कार में शीतलन तंत्र किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो केवल संवहन पर कार्य करता है, ठीक है, केवल संवहन पर कार्य करता है। नेक्स्ट दोस्तों क्वेश्चन देख लीजिए यहाँ पे, जीवित प्राणियों के शरीर में होने वाली निम्नलिखित में से कौन सी एक प्रक्रिया पाचक प्रक्रिया है? तो प्रोटीनों का एमिनो अम्ल में विघटन, ठीक है दोस्तों। क्वेश्चन आपको अच्छे लग रहे हैं दोस्तों तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए। देखिए दोस्तों next question most important question 64 number, एक टेलीविजन में दूरस्थ नियंत्रण के लिए किस प्रकार के वैद्युत चुम्बकीय विकिरण का उपयोग किया जाता है? तो हर्ट्ज या लघु रेडियो तरंगे, ठीक है, हर्ट्ज या लघु तरंगे, लघु रेडियो तरंगे, ये भी इंपॉर्टेंट है, इसे भी देख लेंगे, ठीक है। नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो एग्जाम में आपके बार बार पूछा गया है, मीथेन जिसके वायुमंडल में उपस्थित है वह है तो बृहस्पति। मीथेन किसके वायुमंडल में उपस्थित है? तो बृहस्पति के, ठीक है, ये आप याद रखेंगे, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, रेलवे एग्जाम में तो ये भी बहुत बार पूछा गया है, ठीक है। नेक्स्ट दोस्तों क्वेश्चन देख लीजिए आप, यहाँ से देख लीजिए सिक्सटी सिक्स नंबर क्वेश्चन देख लीजिए दोस्तों, ये भी इंपॉर्टेंट है। प्रोटीन के पाचन में सहायक एंजाइम है तो ट्रिप्सिन, ठीक है दोस्तों, ये भी पूछा गया क्वेश्चन है। प्रोटीन प्रोटीन के पाचन में सहायक एंजाइम है तो ट्रिप्सिन। नेक्स्ट दोस्तों क्वेश्चन देख लीजिए यहाँ से, उन देशों उन देशों में जहाँ के लोगों का मुख्य खाद्यान्न पालिश किया हुआ चावल है, लोग पीड़ित होते हैं वेरी वेरी रोग से। किससे? वेरी वेरी से ग्रसित होते हैं, ठीक है, ये भी याद रखेंगे। नेक्स्ट दोस्तों क्वेश्चन देख लीजिए मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन 68, मांसपेशियों में निम्नलिखित में से किसके एकत्र होने से थकान होती है? तो लैक्टिक अम्ल। लैक्टिक अम्ल बहुत बार पेपर में पूछा गया है दोस्तों, इसे भी आप याद रखेंगे। मांसपेशियों में निम्नलिखित में से किससे एकत्र होने से थकान होती है? तो लैक्टिक अम्ल, ठीक है दोस्तों। आप रेलवे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं दोस्तों तो इसमें टेंथ लेवल के जितने भी फिजिक्स केमिस्ट्री बायो क्वेश्चन है वही आएंगे, तो इसलिए सारे क्वेश्चन को आप ध्यान से देखिए, ठीक है दोस्तों। यहाँ देख लीजिए दोस्तों सिक्सटी नाइन नंबर दोस्तों क्वेश्चन देख लीजिए, प्रकाश वर्ष होता है, ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। प्रकाश वर्ष होता है एक वर्ष में प्रकाश द्वारा तय की जाने वाली दूरी, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे याद रखेंगे। नेक्स्ट दोस्तों क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, समुद्र की गहराई मापने के लिए, समुद्र की गहराई नापने के लिए कौन सा उपकरण का प्रयोग किया जाता है? तो फेदोमीटर, ठीक है, समुद्र की गहराई नापने के लिए किसका? फेदोमीटर का। और समुद्र में किसी यानी कि आपके वस्तु को पता लगाने के लिए किसका? तो सोनार विधि का प्रयोग किया जाता है दोस्तों। कोई मेटल है समुद्र के नीचे, नाव जहाज कोई डूब जाती है तो उसे पता करने के लिए क्या किया जाता है? तो सोनार विधि का प्रयोग किया जाता है। और गहराई नापने के लिए फेदोमीटर, दोनों में कंफ्यूजन नहीं होंगे, दोनों क्लियर कर लेंगे क्योंकि दोनों क्वेश्चन आते हैं।
सिक्सटी सेवेंटी वन दोस्तों देख लीजिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कंप्यूटर की आईसी चिप किस पदार्थ की बनी होती है? तो सिलिकॉन की बनी होती है। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे भी याद रखेंगे। नेक्स्ट दोस्तों क्वेश्चन देख लीजिए यहाँ से सेवेंटी टू नंबर क्वेश्चन देख लीजिए, वह काल्पनिक रेखा जो फोकस एवं पोल से गुजरते हुए गोलाकार दर्पण पर पड़ती है वह कहलाती है मुख्य अक्ष कहलाती है। सेवेंटी थ्री नंबर दोस्तों क्वेश्चन देख लीजिए, अगर किसी वस्तु का फोकस अवतल दर्पण पर पड़ता है तो उसकी छाया कैसी बनेगी? अनंत छाया बनेगी। दोस्तों ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछा गया है, तो इसे भी याद रखेंगे, ठीक है। सेवेंटी फोर दोस्तों क्वेश्चन देख लीजिए यहाँ से <clears throat> सेवेंटी फोर नंबर दोस्तों क्वेश्चन देख लीजिए, वह धातु जो अम्ल एवं क्षार के साथ क्रिया करके हाइड्रोजन निकालती है क्या कहलाती है? तो जिंक कहलाती है, ठीक है दोस्तों, जिंक, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। नेक्स्ट देख लीजिए क्वेश्चन सेवेंटी फाइव नंबर क्वेश्चन, जीव विज्ञान शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया? तो लैमार्क तथा ट्रेविरेनस ने। किसने? लैमार्क तथा ट्रेविरेनस ने किया था, ठीक है दोस्तों, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे भी याद रखेंगे। दोस्तों क्वेश्चन आपको अच्छे लगे हैं तो लाइक जरूर कीजिएगा दोस्तों, और आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब भी कर लीजिए ताकि रेलवे एग्जाम से संबंधित आपको सारे वीडियो मिले जो आपके एग्जाम में रामबाण सिद्ध हो। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।